नमस्कार बंधुओं, फिर एक वीडियो लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ, जिसमें शीर्षासन की विभिन्न मुद्राओं की चर्चा रहेगी। यूँ तो लोग योगासन से भी बढ़कर हैरत अंगेज कारनामे दिखाते हैं, फिर भी महत्व योग का ही होता है। जानते हैं क्यों? एक तो योगी का परमात्मा से जुड़ाव होता है, दूसरे आचार विचार शुद्ध होता है, तीसरे खान पान भी योगी का सात्विक होता है, जिससे मन और बुद्धि शुद्ध बने रहते हैं। सुना है काल के इशारे पर यह मन हमारी चेतना को भक्ति में लगने नहीं देता और संसार की नासवान वस्तुओं में ही उलझा कर रखता है। कभी जाति मज़हब में उलझा देता है, कभी रिश्ते नातों में उलझा कर रखता है। यदि हम इन सब में समर्पित होकर भक्ति की औपचारिकता कर रहे हैं तो वह निष्फल है। करनी प्रभु की है, लेकिन विचार तो आपको ही लाना है। अमलीय विचार लेकर आइए और सोचिए। कपड़े की गोल गद्दी बना लें, प्लेन जगह पर रखें और भरपूर सर आपका गोल गद्दी पर आना चाहिए और दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में सिकंजा बनाकर खड़ी हथेली ज़मीन पर टिकाकर कोहनी तक ज़मीन पर टिका लें। घुटने ज़मीन से उठाते हुए एक एक कर पैर ज़मीन से उठाएँ। शुरू में दीवार का सहारा भी ले सकते हैं। पैर के पंजे आसमान की ओर खींचकर रखें और सीधे खड़े रहें। 10-15 सेकंड से शुरू करें और पाँच मिनट तक करें। उसके बाद दो तीन मिनट तक टहल लें ताकि शीर्षासन में रक्त संचार उल्टा चल रहा था, वो सीधा चलने लगे। शरीर योगमय हो और ध्यान प्रभुमय हो और सोचें, हे मेरे मन, अपनी खुदी को खत्म करके संपूर्ण विलीन परमेश्वर के धाम में समा जा। आप देख रहे हैं, पैरों को धीरे धीरे ज़मीन की तरफ़ लाइए। ध्यान रहे, पैर ज़मीन न छुपाएँ और फिर ऊपर ले जाएँ। ये क्रिया क्रमशः दस पंद्रह बार तक कर सकते हैं। नजला जुकाम हो गया हो, बीपी हाई हो, कमर में दर्द हो, कान बहते हो या आँखों में लाली ठहरती हो, उन परिस्थितियों में शीर्षासन नहीं करना चाहिए तथा कठिन आसनों के करने के बाद थोड़ा विश्राम करके तापमान नॉर्मल बना लें, तब करें। जैसे फलों का राजा आम, पक्षियों का राजा मोर, जंगल का राजा शेर, इसी तरह से आसनों का राजा शीर्षासन हुआ करता है। यह आसन लगभग समस्त रोगों का रोधक है। मस्तिष्क तरोताजा तथा तनाव मुक्त रहता है, बाल सफ़ेद नहीं होते और ना ही झड़ते हैं, समस्त शरीर वज्र का बन जाता है। हर स्टेप के बाद टहलने से उल्टे रक्त संचार के दुष्प्रभाव का खतरा टलता रहता है।
धातु रोग मोटापे दुर्बलता को दूर करता है। नकारात्मक विचार सकारात्मक बन जाते हैं। आँखों की रोशनी स्थिर तथा बढ़ जाती है। कब्ज जैसे खतरनाक विकार भाग जाते हैं और पीछे फिरकर भी नहीं देखते। और तो और नपुंसक भी पुरुष बन जाता है। बहनों के लिए गर्भावस्था में यह आसन वर्जित है। योग किसी एक धर्म संप्रदाय की जागीर नहीं है। इस पर सबका बराबर का हक है। मुसलमान भाई बहन योग के वक्त ये इबादत भी कर सकते हैं। आए मेरी रूह, तू अपने अल्लाह ताला में जज्ब होने का जज्बा हासिल कर और अल्लाह ताला की रहनुमाई की हकदार बन जा। मन को चाहिए भौतिक सुखों का आनंद, यानी लज्जत, और जीवात्मा को चाहिए मोक्ष। यही लड़ाई मन और जीवात्मा की, यानी चेतना की युगों युगांतर से चली आ रही है। योगासन मन की दशा को बदल देता है। ऊपर से गुरुजनों का आशीर्वाद हो जाए, तब तो कृपा ही कृपा। जब मन को ये पता लगना बंद हो जाए कि जो मैं भोग रहा हूँ वो लज्जत है, तब योग बनता है। हिंदुस्तान की बढ़ती जनसंख्या में उत्पादन ज़्यादा करने की कोशिश में खाने को कुछ भी शुद्ध नहीं है, ना अन्न, ना फल, ना सब्जियाँ। मैं खुद भी देखता हूँ खेतों में रसायनों का छिड़काव होते हुए, क्योंकि मैं भी एक किसान परिवार से ही हूँ, जिसके पैक पर लिखा होता है खतरा, सांस के द्वारा भी अंदर चला जाए तो प्राण संकट में पड़ जाएँ। आज फूल है तो तीसरे दिन फल सब्जी बाजार में आ जाती है। उत्पादन ही शुद्ध नहीं है तो खाना तो मजबूरी है। ऊपर से हम विस्फोट कर रहे होते हैं तंबाकू और मदिरा जैसी नशीली वस्तुओं का सेवन करके। ऐसे में हमारा स्वस्थ रहने का सपना अपने आप को धोखा देना है। जब बीमारी गंभीर रूप लेने लगती है और डॉक्टर भी हाथ उठाने लगते हैं, तब मन में आता है योग ही करके देख लें। मेरे अजीज प्रेमियों, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। पारखी महापुरुषों का कथन है कि आने वाले समय में बिगड़ते पर्यावरण में गंभीर बीमारियों से योगा ही बचा पाएगा। मित्रों, वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना, पसंद नापसंद भी बताना। इंसान गलतियों का पुतला है, कहीं कमी नजर आए तो कमेंट में बताना, ताकि आगे आने वाले वीडियोज में हम सुधार कर सकें। शीर्षासन में साइकिलिंग अभ्यास परिपक्व होने पर ही कर पाएंगे। जैसे जैसे विषाक्त भोजन का सेवन हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा है, वैसे वैसे काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार, ये पांचों विकार हमारे विचार प्रवाह को विषाक्त बना रहे हैं। यही कारण है कि जहां परमेश्वर को बसना था वहां मैं खुद बस गया हूं और भूल गया हूं कि जिसका ये पंच तत्व का मकान है, पृथ्वी, जल, अग्नि, हवा और आकाश का मालिक मुझे इससे निकाल कर बाहर खड़ा कर देगा। तब मैं कहाँ जाऊंगा? जिसका मैं अंशी हूं उससे तो विरोध किया हुआ है।
समुद्री जहाज़ के पक्षी की तरह आखिर मुझे उसकी शरण में जाना तो पड़ेगा ही। इससे पहले ही क्यों ना योग बल से रास्ता खोल लूँ? बंधुओं, जलचर पक्षियों को तो आपने देखा ही होगा। पानी में रहकर अपना जीवन व्यापन करते हैं, पानी में डुबकी भी लगाते हैं और जब उड़ते हैं तो उनके पंख सूखे होते हैं। पानी उनके पंखों को कोई नुकसान नहीं करता। शीर्षासन की और भी मुद्राएँ हैं, जैसा जिसका अभ्यास। आज के लिए बस इतना ही।